हर्याना के मुख्यमंत्री मनोहरलाल खट्ट ने मुख्यमंत्री की शपत लेते ही भ्रष्टाजार के खिलाब विशेश मुहीम छेड़ते हुए भ्रष्टाचार में जीरो टॉलरेंस लाने की बात कही बुद्वार को डीजीपी विजिलन्स ने जानकारी दी की हर्याना में खट्टर सरकार बनने पर ब्रष्टाचार के केसों की औरसत 18 केस प्रतिमा हुई है जो की इस से पहले मात्र 8 केस प्रतिमा ही थी हर्याना के मुख्यमंत्री मनोहरलाल खटर ने मुख्यमंत्री की शपत देते ही भ्रष्टाचार के खिलाफ विशेश मुहीम छेडने का जो वाइदा किया था उसका असर अब देखा जाने लगा है राजे चौक्सी विभाग के डेजीपी यश्पाल सिंगल ने बुद्वार को पत्रकारों से बाचित करते हुए कहा कि जनता के सयोग के बिना भ्रष्टाचार को खतम नहीं किया जा सकता सिंगल ने बताया कि मुख्यमंत्री के आदेशों के बाद विभाग ने टोल फ्री नंबर के 18000-20022-1064 के साथ वाटसैप नंबर और फेस्बुक पेज भी जारी कर दिया है जनता भ्रष्टाचार की शिकायत वेबसाइट पर भी जानकारी दे सकती है भ्रष्ट अधिकारियों और कमचारियों के सुचना हमें हमारे टोल फ्री नंबर 1064 हमारा दूसा टोल फ्री नंबर 1800-180-2022 हमारा वर्डसैप नंबर 094-178-91064 हमें फेस्बुक पे www.facebook.com.svbharyana, www.twitter.com.svbharyana तो था हमारे ओफिशल वेबसाइट www.haryana-vizilance.gov.in पर भी संपर्क किया सकता है यसपाल सिंगल ने बताया कि मुख्यमंत्री के आदेशों पर ब्रस्टाचार पर अंकुष लगाने के लिए विभाग के करमचारियों को विशेश दिसा निर्देश दिये गए हैं डीजीपी विजलेंस ने जानकारी दी कि हर्याणा में खटर सरकार बनने पर ब्रस्टाचार के केसों की आउसत 18 केस प्रतिमा हुई है जो कि इस से पहले मत्र 8 केस प्रतिमा ही थी सिंगल ने बताया कि उनके राजे चौकसी विभाग में उनके पदभार समालने के बाद ये उसत बढ़कर 24 हो गई है जो नॉम्बर और दिसम्बर के मास में 18 प्रतिमास हो गई है और 10-11-2014 के बाद ये उसत लगभक 24 हो गई है इस वर्ष हमने टोटल 116 मुकदमे चापों के अधार पर दर्ज किये हैं जिसमें हमने सभी विभागों के अधिकारियों और कर्मचारियों को पकड़ा है यस्पाल सिंगल ने बताया कि राजे चौकसी विभाग ने ना केवल ब्रष्टाचार की मुकदमे दर्ज किये बलकि अधालत में भी केस की मजबूती से पैरवी की है सिंगल ने बताया कि साल 2014 में 70 केसो में 72 ब्रष्ट कर्मचारियों और अधिकारियों को सजा दिलवाई गई कम से कम एक साल और ज्यादा से ज्यादा च्छे साल की सजा दिलवाई गई यसपाल सिंगल ने बताया कि ये सजा पाने वाले अधिकारियों में राजा सुई भाग और पुलिस भी भाग के जादा करमचारी और अधिकारी थे पिछले दो महीनों में अगर राजे चौक्सी विभाग की कारवाई को देखे तो मुख्यमंत्री मनोहलाल खटर का ब्रस्टाचार में जीरो टॉलरेंस का सपना पूरा हो सकता है डीजीपी विजलेंस ने बताया कि ब्रस्टाचार पस अंकुष लगाने की ये तेजी मुख्यमंत्री के शक्त आदेशों पर हुई है डीजीपी के अनुसार ब्रस्टाचार पर अंकुष लगाने के लिए जनता से भी उन्होंने सयोग की अपील की है इसके लिए टोलफीर नमबर के साथ साथ वटसेप नमबर और फेस्बूक पेज भी जारी किया गया है चंदिगर से कैमरामेन गीजदुर्गापाल के साथ मनोज लाठी डेन नाइट ड्यूज खबरों की दुनिया में आईए हमारे साथ कहीं भी और कभी भी जुड़िये हम मिलेंगे फेस्बूक पर हम दिखेंगे यूट्यूब पर हमें फॉलो कीजिए ट्विटर पर हबरों के साथ बने रहे राद दिन